नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. 25 जुलाई को मिथुन राशि से बुध निकलकर कर्क राशि में प्रवेश करेंगे और यहाँ पर 9 अगस्त तक रहेंगे। लेकिन जब वो कर्क राशि में आएँगे बुध, तो यहाँ पर सूर्य के साथ हो जाएँगे, दोनों मिलकर बुधादित्य योग बनाएँगे। किन राशियों के ऊपर इसका प्रभाव पड़ेगा, अच्छा और किन पर बुरा, यही तो आज हम आपसे साझा करेंगे। देखिए, ज्योतिष में बुध को सभी ग्रहों का युवराज माना जाता है, जो बुद्धि के तर्क के, शक्ति के, संचार के, संवाद के कारक है। और जब बुध है ना, वो कुछ राशियों के लिए छप्पर फाड़ सफलताएँ लेकर आ रहे हैं। चलिए जानते हैं विस्तार से। सबसे पहले मेष राशि, आपके लिए ये गोचर बहुत ही अच्छा है, क्योंकि आपके कार्य क्षेत्र में आपको कोई शुभ समाचार मिलेंगे, शुभ परिणाम मिलेंगे और आपको लाभ भी होगा। हालाँकि इस समय जो विद्यार्थी हैं उनके लिए ज़्यादा अच्छा वक्त है। आपकी पढ़ाई पे भी फोकस होगा और अच्छे रिजल्ट आएँगे। आपका जो मन है वो शांत रहेगा, अच्छा कर पाएँगे। आपकी समझ बढ़ेगी, क्योंकि आपके चतुर्थ भाव में आ रहे हैं। अब यहाँ पर आने से आप यदि आवश्यक हो तो थोड़ा सा स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा, थोड़ा सा मेडिकल चेकअप वगैरह करा सकते हैं। जो लोग जॉब करते हैं इन समय खासकर सेल्स, मार्केटिंग, विज्ञापन वगैरह में काम करते हैं, उनके लिए अच्छा वक्त है। कुल मिलाकर आपके लिए ये वक्त बढ़िया है और इस समय थोड़ा सा माँ के स्वास्थ्य का ख्याल रखें, लेकिन ये वक्त अच्छा है। जो वृषभ वाले हैं उनके लिए आपके दूसरे और पांचवें घर के स्वामी हैं बुध, और आपके तृतीय भाव में आ रहे हैं। अब तृतीय भाव में आने से आपके अंदर जो हुनर है उसका, उसका निखार होगा और जो संचार के क्षेत्र से जुड़े हैं इसमें लाभ होगा। अगर आप विक्रेता हैं, पत्रकार हैं, रिपोर्टर हैं, शिक्षा से संबंधित क्षेत्र में जुड़े हैं तो आपके लिए विशेष लाभ होगा। वैसे इस समय आपका स्वभाव अच्छा होगा, जिसके कारण लोग आपकी तरफ आकर्षित होंगे। विदेश में उच्च शिक्षा जो प्राप्त करना चाहते हैं जो विद्यार्थी, उनके लिए अच्छा वक्त है। विदेश से लाभ होगा, भाई बहनों का साथ मिलेगा। थोड़ा सा सिर्फ तनाव से आपको बचना होगा और अपने ऊपर थोड़ा सा ध्यान दें। जो मिथुन वाले हैं उनके लिए आपके धन भाव में आ रहे हैं बुध। यहाँ पर सूर्य बुध मिलकर बुधादित्य योग भी बनाएँगे, तो आपका धन संपत्ति का प्रतिनिधि करते हैं। और यहाँ पर जो मिथुन वाले हैं उनके धन भाव में आने से बुध चंद्रमा के घर में है, तो यकीनन आर्थिक रूप से छोटी मोटी परेशानियाँ हैं, लेकिन आप अपनी कौशल, अपनी वाणी के जरिए बहुत कुछ अच्छा भी कर पाएँगे। कूटनीतिक कौशल में सुधार होगा। और इस समय आप अगर आप जॉब करते हैं, विदेश जाने की योजना बना रहे हैं, तो ये वक्त बढ़िया है, इसका लाभ उठाना चाहिए। हालाँकि थोड़ी बहुत चुनौतियां हैं, पिता के स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा और यदि आवश्यक हो तो डॉक्टर को दिखा लें, क्योंकि पिता के स्वास्थ्य पर थोड़ा सा निगेटिव प्रभाव बुध के कारण यहाँ दिखता हुआ नजर आएगा।
जो कर्क वाले हैं उनके लिए जो बुध हैं तृतीय और द्वादश भाव के स्वामी हैं और आपके लग्न में बैठे हुए हैं। लग्न में सूर्य बुध के होने से आपके अंदर जो कॉन्फिडेंस है वो बढ़ेगा। भाई बहनों का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा क्योंकि उनके स्वास्थ्य में थोड़ी सी पीड़ाएँ हैं, थोड़ा सा निगेटिव प्रभाव है, इनसे आपको बचना चाहिए। इस समय पार्टनरशिप में काम करते हैं तो सावधानी रखिएगा क्योंकि यहाँ पर धोखा खाने के योग हैं। हालांकि आप जो कंफर्ट जोन से निकल कर कुछ अलग कर सकते हैं। बातचीत के दौरान आप श्रोता नहीं होंगे बल्कि समस नहीं तो समस्या का कारण बन जाएंगे। तो यानी कि आप बहुत संभल के बोलना है और सधे बातों को रखिए, बहुत ही संभल के, नहीं तो लोग आपके बारे में गलत विचार भी बना सकते हैं, ध्यान रखिएगा। जो सिंह वाले हैं उनके बारहवें भाव में आने से, चूंकि यहाँ पर बुध आपके द्वितीय और एकादश भाव के स्वामी हैं और द्वादश भाव में आएंगे और यहाँ पर सूर्य भी है, अब ऐसे में क्या होगा, आपके स्वास्थ्य का थोड़ा सा आपको ख्याल रखना होगा, थोड़े खर्चे बढ़ेंगे और इस समय परिवार में किसी सदस्य के स्वास्थ्य पर भी निगेटिव प्रभाव है। तो ऐसे में आप अपने लाइफ स्टाइल को थोड़ा चेंज करें और इस समय बहुत सावधान भी रहें क्योंकि देखिए हो सकता है आप अपने रहस्यों को किसी के साथ साझा करना चाहेंगे। आपके शत्रु विरोधी एक्टिव हैं, उनसे सावधान रहिएगा और भाई बहनों का बहुत ज़्यादा सहयोग तो नहीं मिलेगा। हालांकि वैवाहिक जीवन में छोटे मोटे विवाद भी रहेंगे, तो कॉन्फिडेंस बनाए रखें, यही आपको आगे बढ़ने का राह बताएगा। कन्या राशि, जो बुध है आपके राशि के स्वामी है, आपके दसम और भाव और लग्न के स्वामी है और इस समय आपके एकादश भाव में है। तो ऐसे में क्या होगा ना, आपकी बुद्धिमत्ता, तार्किक क्षमता कार्य क्षेत्र में आपकी मदद करेगा। अपनी बुद्धिमत्ता का उपयोग करके धोखाधड़ी जैसी चीज़ों में शामिल होने के लिए कर सकते हैं। जैसे कि तो ऐसे किसी चीज़ से गलत कार्य में मत जाइए क्योंकि इस समय आपको गलत कार्य अच्छे लगेंगे, नहीं तो फिर परेशानी बढ़ेगी। आप इस समय लड़ाई झगड़ा से दूर रहें और धन की मुश्किलें नहीं तो परेशान आपको करेगा। और ग्यारहवां भाव चूंकि लाभ का भाव है तो कार्य क्षेत्र में आपको लाभ होगा, लेकिन इसमें अपने दुश्मनों को परास्त भी करेंगे और अपने संचार कौशल में सम, से समाज में आपका सम्मान बढ़ेगा। और जो तुला वाले हैं उनके लिए जो बुध है वो द्वादश और नवम भाव के स्वामी है और इसमें दसम भाव में आएंगे। जो लोग जॉब करते हैं, विदेश में यात्रा वगैरह करना चाहते हैं, उनके लिए बढ़िया वक्त है, विदेशी व्यापार से लाभ होगा। और अगर आप विदेश में बसना चाहते हैं तो भी वक्त बढ़िया है। पारिवारिक जीवन की बात करें तो पिता का साथ मिलेगा, सकारात्मक है, संतुष्टि है। शत्रु विरोधी थोड़े से एक्टिव हैं तो ध्यान रखिएगा। हालांकि आप इस समय आध्यात्मिक हो जाएंगे और रिश्तेदारों और दोस्तों का सहयोग भी मिल रहा है, आपको सफलता जरूर मिलेगी इस समय और सरकार से लाभ होगा। हालांकि अपने स्वास्थ्य का थोड़ा ख्याल रखिएगा, सर्दी जुकाम की समस्या थोड़ी बहुत परेशान करेगी। जहाँ तक संभव हो बुधवार के दिन गणेश जी को दुर्वा अर्पित करें। जो वृश्चिक वाले हैं उनके आठवें और ग्यारहवें भाव के स्वामी है बुध और इस समय आपके नवम भाव में है।
ऐसे में आपके जो चूँकि आप भाग्यशाली रहेंगे और भाग्य का साथ भी मिलेगा। इस समय किसी भी कार्य को आप सफलता तभी मिलेगा जब आप उसमें अच्छे से रिसर्च करके आगे बढ़ेंगे। हालाँकि बेवजह के खर्चों से बचिए, बेवजह समय भी बर्बाद मत कीजिएगा। कुछ प्रसिद्धि आप खो सकते हैं, इसलिए बहुत सोच समझ कर आगे बढ़िएगा। लेकिन दूसरी तरफ आप अपने स्वभाव पर, वाणी पर थोड़ा कंट्रोल रखें, हिंसक मत होइए। जो भी चीज़ें हैं शांत होकर उसको सुलझाइए। जो विद्यार्थी उनके लिए बढ़िया है। उच्च शिक्षा के लिए आप कहीं बाहर भी जा सकते हैं, क्योंकि विदेश जाने के योग यहाँ प्रबल रूप से बने हुए नजर आ रहे हैं। जो धनु वाले हैं उनके लिए जो बुध है ना, वो आपके सप्तम और दसम भाव के स्वामी हैं और इस समय अष्टम भाव में रहेंगे, तो आपके लिए ये अनुकूल वक्त बहुत अच्छा नहीं है। इसीलिए यहाँ पर छोटे मोटे नुकसान है जो व्यवसायी हैं। और धन की बात करें तो मेहनत तो करनी होगी। किसी जो लोग बाहर में रहते हैं उनको अच्छे मौके मिलेंगे, विदेश से लाभ होगा। हालाँकि पैतृक संपत्ति वगैरह भी मिलने के योग है और इस दौरान लाभ भी होगा। आपका दिमाग इसमें बहुत तेज़ी से काम करेगा और अगर आप जासूसी क्षेत्र में हैं तो ज़्यादा सफलता मिलेगी। जीवन साथी को छोटे मोटे समस्याएँ हैं और उनको उनके साथ हमेशा रहें, धैर्य से रहें और इस समय आप जो भी बात है घर वालों से साझा करें तो बढ़िया रहेगा, तनाव थोड़ा कम लें। जो मकर वाले हैं उनके लिए छठे और नवम भाव के स्वामी हैं बुध और आपके विवाह स्थान में बैठे हैं। अब नवा घर समृद्धि का, शुभ घटनाओं का, भाग्य का है और इस समय आपके सप्तम भाव में है, तो जीवन साथी के ऊपर थोड़ा ध्यान दें और एक दूसरे को समझने का कोशिश करें। बेवजह झगड़े, लड़ाई, बहस, मुद्दा जैसी चीज़ें ना करें, क्योंकि सूर्य भी बैठे हैं तो यकीन यहाँ गर्माहट दे रहे हैं रिश्तों में, ध्यान रखना है आपको। तो तो चूँकि यहाँ पर देखिए आप अगर सिंगल हैं तो भाग्यशाली हैं, क्योंकि आपका रिश्ता तय हो सकता है और जल्दबाजी में लेकिन कोई भी निर्णय मत लीजिएगा, नहीं तो आप फंस जाइएगा। अगर इस समय संपत्ति प्रॉपर्टी खरीदने के लिए लोन लेना चाहते हैं तो आप अच्छी डील कर सकते हैं, मिल जाएगी आपको आसानी से। जो कुंभ वाले हैं उनके पंचम और अष्टम भाव के स्वामी है बुध और आपके इस समय छठे भाव में है विराजमान। छठा भाव रोग, चोट, ऋण, कर्जे, शत्रुओं का है। जो विद्यार्थी हैं उनके लिए बहुत पढ़ाई पे फोकस करना है, थोड़ी बहुत बाधाएं रहेंगी और आपकी प्रतिरोधक क्षमता भी इसमें बहुत अच्छी नहीं है, आपको थोड़ा सा खाने पीने का ध्यान रखना है। और इस समय जॉब करते हैं तो आप चाहते हैं कि तबादले वगैरह, तो आप को यहाँ पर आपकी उम्मीद पूरी होगी। और दूसरी तरफ कहीं भी पैसे इन्वेस्ट करना चाहते हैं, किसी को उधार देना चाहते हैं तो बहुत संभल कर, वरना नुकसान हो सकता है। किसी पर भी भरोसा ना करें, ये समय कठिन परिश्रम का है। और छोटी मोटी समस्याएँ बच्चों को लेकर भी है, तो बच्चों का भी ध्यान रखें, कहीं उसको उनको चोट ना लग जाए, कहीं वो गिर ना जाए। अब हम बात करें अगर मीन वालों की, तो देखिए मीन वालों आपके लिए बुध का ये परिवर्तन आपके लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि भाग्योदय करेगा, धन संपत्ति बढ़ाएगा, आपके परिवार में खुशियाँ आएंगी। इस समय धन भी आएगा, पैतृक संपत्ति से लाभ भी होगा और आपके लिए बुध का ये चूंकि बुध आपके सुख भूमि आदि चौथे भाव और साझेदारी के सप्तम भाव के स्वामी है, तो ऐसे में आप परिवार में तालमेल बनाकर खासकर रिश्तों के साथ चलिए। थोड़ा बहुत सावधान भी रहना है, चोट चपेट लगने की संभावना है, यहाँ ख्याल रखिएगा। जो विद्यार्थी हैं उनके लिए बढ़िया वक्त है, थोड़ा सा अपने ऊपर ध्यान दें। हम आपसे विदा लेंगे, धन्यवाद।